पार्च अक्टूबर के दिन मोहन डाजा के डिरेक्शन में सांदार फिल्म रिलीस हुई थी गौड़ फादर जो बेहद ये फिल्म आज नौमा दिन भी जबरदस्त सिनेमा घरों में अपनी गजब की कमाई कर रही है और इस वीडियो में बात करने वाले हैं नौमे दिन की इ पागत है आपके अपने चैनल में उसते पहले आप लोग को जनकारे देना चाहूंगा कि 25 अक्टूबर के दिन अक्षे कमार के फिल्म राम से तू और अजय देवगन के फिल्म ठैंक गौड रिलीज होए बारी है दो बड़े फिल्म की एक साथ क्लैस होगी जिसके आप लो जहां तक आप लोग को स्क्रिंस पर दिखा रहा हूँ इसकी उक्यपैंसी रिपोर्ट के बारे में गौड फादर फिल्म के नौमे दिन की जहां तक ओडियनसी उक्यपैंसी लाइव रिपोर्ट आप लोग देख सकते हैं मौर्निंग सो आप्टरनून सो एविनिंग सो और रिपोर्ट सामने आई है और नाइट सो को लेकर 36.09 परसेंटिस देखने को मिला है इस तरह की लाइब रिपोर्ट सामने इसकी उक्यपैंसी रिपोर्ट सामने आई है नौमे दिन के लेकर कहीं ने कहीं ये आकलन धीरे धीरे घटते वे निज़र आ रही है मगर मैं आप लो को डेली रिपोर्ट देता रहूँगा वहले आप लोगो बताना चाहूँगा किसके box office collection को लेकर तो आज की जिस तरह की production आज की जिस तरह की occupancy देखने को बिला है जिसको देखते हुए Mr. Abhisik Singh Singh जो एक बहुत बड़े trade expert है box office collections related उन्होंने कहा है कि आखिदकार godfather film के 9 में दि की box office collection वो भी worldwide net collection जिन्हों जहां तक ये record उमीद कर रहे हैं कि सारे 3 करोड प्लस के आकड़े होंगे मतलब 3 सारे 3 करोड प्लस के आकड़े पार करेंगे वो भी 9 में दिन की worldwide net collection जिया मैं ये gross collection नहीं बलकि net collection worldwide report मैं आप लोग को बता रहा हूँ इस तरह की trade expert का कहना है वल आ आप लूग क्या केना चाहेंगे इसके 9 में दिन की box office collection को लेकर worldwide net collection को लेकर आप लोग अपना अपना opinion इस video के नीचे comments में ज़रू साजा करें वीडियो अच्छी लगी लाइक से ज़रू करें आगे जो भी reports आएगी इस movie से जूरी हो या कोई भी movie से जूरी आप लोग को ल